नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Knowledge Sathi पर। मैं शिवम एक बार फिर से हाजिर हूं आपके साथ कुछ और वैकेंसीज़ की जानकारी लेकर नर्सेज और पैरामेडिकल स्टाफ के लिए। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, हर हफ्ते हमारे सेगमेंट में हम आपके लिए लेकर आते हैं अलग-अलग जॉब्स और वैकेंसीज़ की जानकारी नर्सिंग और पैरामेडिकल स्टाफ के लिए। इस वीक दोस्तों जो हम जॉब्स लेकर आए हैं वह हैं Uttar Pradesh की ओर से, यूपी NRHM की ओर से। दोस्तों यहाँ पर टोटल वैकेंसीज़ की बात करें तो पच्चीस हज़ार वैकेंसीज़ दोस्तों यहाँ पर निकाली गई हैं यूपी गवर्नमेंट की ओर से, जो कि अलग-अलग शहरों के गवर्नमेंट और उससे संबंधित हॉस्पिटल्स में निकाली गई हैं। ठीक है, किस तरीके से आप अप्लाई कर सकते हैं, आइए दोस्तों इस चीज़ को समझते हैं। दोस्तों इन जॉब्स के लिए अप्लाई करने के लिए आपको एक फॉर्म को फिल करना होगा जो कि हमने हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में शेयर कर रखा है। ठीक है, तो वहाँ से आप उस फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं और वहाँ पर आप अपनी डिटेल्स को फिल कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों आगे बात करें अगर हम इस जॉब के बारे में, तो यहाँ पर अलग-अलग पोस्ट के लिए जॉब निकाले गए हैं, जैसे कि निश्चेतक, फिजिशियन, चेस्ट फिजिशियन, चिकित्सक, EMO, staff nurse, ward boy या फिर वार्ड आया। ठीक है, अलग-अलग पोस्ट के लिए दोस्तों यहाँ पर वैकेंसीज रखी गई हैं। ठीक है, आगे दोस्तों बात करें क्या-क्या आपको फॉर्म में फिल करना है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको अपनी बेसिक डिटेल्स फिल करनी है, जैसे कि आपका नाम, आपके पिता का नाम, ठीक है, आपकी मैरिटल लाइफ। उसके बाद अगर हम आगे बात करें, यहाँ पर आपको अपनी शैक्षिक योग्यता के बारे में यहाँ पर बताना है, आपने क्वालिफिकेशन में क्या किया है, ठीक है, आप किस जॉब के लिए अप्लाई कर रहे हैं, किस बोर्ड या किस यूनिवर्सिटी से आपने क्वालिफिकेशन किया है, वो आपको यहाँ पर मेंशन करना है। ठीक है, आगे दोस्तों बात करें तो किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं तो वो आपको यहाँ पर मेंशन करना है। ठीक है, अगर मान लीजिए आप नर्सिंग के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको नर्स लिखना है। किस संस्थान में कर रहे हैं तो ये जो जॉब्स हैं दोस्तों ये गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स या उससे संबंधित हॉस्पिटल्स में है, तो आपके शहर में या आपके आसपास में जो भी शहर है उस शहर का आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल का नाम फिल कर सकते हैं, या जो भी गवर्नमेंट से संबंधित हॉस्पिटल है उनका वहाँ पर आप नाम मेंशन कर सकते हैं। ठीक है, स्वास्थ्य जिला अधिकारी या उनके ऑफिस से प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, अंतिम दिवस क्या होगा दोस्तों इसका, तो इसकी जानकारी अभी तक प्राप्त नहीं हुई है। ठीक है, तो इसको आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं, या आप इसकी जानकारी चाहते हैं तो आप U P N R H M dot G O V dot in पर जाकर इसके बारे में ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, क्योंकि अभी तक यह जानकारी नहीं प्राप्त हुई है कि ये जॉब्स कब तक रहेंगी। ठीक है, आगे दोस्तों बात करें तो यहाँ पर आपको फॉर्म को फिल करना है, उसके साथ साथ आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को अटैच करना है। ठीक है, कहाँ पर आपको ये फॉर्म को सबमिट करना है? तो दोस्तों अपने शहर के स्वास्थ्य जिला अधिकारी के ऑफिस में आपको इस फॉर्म को भरकर फिल करना होगा, ठीक है। एक मई से दोस्तों ये फॉर्म फिलिंग शुरू हो गया है, बट अभी तक इसका लास्ट डेट ऐसा डिस्क्लोज नहीं हुआ है, ठीक है। तो आप अभी अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप जल्द से जल्द इन जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। आगे दोस्तों बात करें तो कुछ सवालों के जवाब यहाँ पर दिए गए हैं, ठीक है। जैसे कि इस योजना के अंतर्गत कौन आवेदन कर सकता है, तो यहाँ पर अगर आप निश्चेतक हैं, फिजिशियन हैं, चिकित्सक हैं, ईएमओ हैं, लैब टेक्नीशियन हैं, स्टाफ नर्स हैं, वार्ड बॉय या वार्ड आया है, तो आप इन जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही इस योजना के लिए चयन प्राधिकरण कौन होगा, ठीक है, तो यहाँ पर बताया गया है संबंधित जनपद की जिला स्वास्थ्य समिति, ठीक है। आगे दोस्तों अगला क्वेश्चन पूछा गया है, क्या यह भर्ती स्थायी एवं अस्थायी प्रक्रिया है? तो यहाँ पर दोस्तों जवाब दिया गया है, वर्तमान कोविड नाइन्टीन परिदृश्य को देखते हुए प्रदेश के प्रत्येक जिले में कर्मियों की सेवाएं प्रदान करने हेतु आवेदन प्रक्रिया की शुरुआत की गई है, जो कि अस्थायी है, ठीक है। तो ये जो जॉब्स हैं दोस्तों ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर रहेंगी, कब तक रहेंगी इसके बारे में नहीं बताया गया है, ठीक है। तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पर आपकी ये जॉब्स रहने वाली हैं। आगे बात करें तो दोस्तों यहाँ पर अगला जो प्रश्न है वह है, इच्छुक अभ्यर्थी आवेदन कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसा दोस्तों हमने आपको बताया यहाँ पर वही चीज़ बताई गई है। यहाँ पर आपको इच्छुक अभ्यर्थी संबंधित जिले के मुख्य चिकित्सा अधिकारी कार्यालय में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन Uttar Pradesh की वेबसाइट पर उपलब्ध आवेदन फॉर्म भरकर शैक्षिक योग्यता अभिलेख जमा कर सकते हैं, ठीक है। यानी कि जो फॉर्म हमने आपके साथ शेयर किया है हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस फॉर्म को भर के वहाँ पर आपको अपने डॉक्यूमेंट्स को अटैच करना है और उसको अटैच करने के बाद आप अपने शहर के मुख्य चिकित्सा जिला अधिकारी के कार्यालय में जाकर उस फॉर्म को सबमिट कर सकते हैं, ठीक है। आगे बात करें दोस्तों शैक्षिक योग्यता की, यानी कि क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए आपका अलग-अलग पोस्ट के लिए। स्पेशलिस्ट डॉक्टर की बात करें दोस्तों यहाँ पर तो एमबीबीएस होना चाहिए with post graduation related field, ठीक है। उसके अलावा मेडिकल ऑफिसर की बात करें तो यहाँ पर एमओ होना चाहिए, ठीक है, या फिर B A M S, B H M S, B U M S, ठीक है। उसके अलावा डेंटल की अगर हम बात करें तो यहाँ पर बी डी एस होना चाहिए या फिर E M O, M B B S होना चाहिए, ठीक है। लैब टेक्नीशियन की बात करें दोस्तों यहाँ पर डिप्लोमा होना चाहिए मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी में, यानी कि डी एम एल टी आपके पास होना चाहिए। स्टाफ नर्स की बात करें तो यहाँ पर डिप्लोमा इन जी एन एम होना चाहिए, ठीक है। वार्ड बॉय के लिए यहाँ पर हाई स्कूल रखा गया है, ठीक है।
लास्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों तो कब तक आप अप्लाई कर सकते हैं? तो एक मई से दोस्तों शुरू हुए हैं ये फॉर्म, ठीक है, लेकिन इसका कोई भी लास्ट डेट अभी तक मेंशन नहीं किया गया है। यानी कि जब भी आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप जल्द से जल्द इन जॉब्स के लिए अप्लाई करें। तो दोस्तों ये कुछ जानकारी थी जो हम आपके लिए लेकर आए हमारे इस वीडियो में। ऐसी जानकारी दोस्तों हर हफ्ते हम लेकर आते हैं जिसमें हम शेयर करते हैं नर्सिंग और पैरामेडिकल स्टाफ के लिए अलग-अलग जॉब्स की वैकेंसीज। अगर आप दोस्तों पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास बने बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएं। तब तक के लिए दोस्तों बने रहिए Knowledge Sathi के साथ। धन्यवाद।